हे गाइस देखो कुछ ऐसे स्टॉक है ना जो बिल्कुल स्टॉक मार्केट में आपको लंबे समय में बड़ा मुनाफा निकाल के देते हैं, सही है। तो इसी मंथ में जो आप देख रहे हो यहाँ पर मार्च के बाद जो गया अप्रैल, सही है, अप्रैल आया मार्च गया, सही है, तो अप्रैल में ना आपको काफ़ी बड़ा मुनाफा भी होने वाला है, डिविडेंड भी मिलने वाला है और हो सकता है कि आपको बायबैक या बोनस का भी न्यूज़ आ जाए। ये मैं कंफर्म नहीं बोल सकता, लेकिन डिविडेंड मिलने वाला इतना तो मुझे पता है। और बायबैक और जहाँ तक बोनस की बात रही भाई इसमें टाइम लगता है, तो ये अभी तक डेट कंफर्म नहीं हुआ, इसके लिए आपको आगे बताया जाएगा। सही है, टोटल तीन स्टॉक बताऊंगा। अगर आप हर गिरावट में भी खरीदते हो ना तो याद रहो कि आपका मेहनत का पैसा है, एक रुपये भी आपको नुकसान नहीं होगा, लंबे समय में आपको तगड़ा मुनाफा देखने को मिलेगा। भाई मैं बोल रहा हूँ तगड़ा मुनाफा देखने को मिलेगा, दस बीस की बात नहीं कर रहा हूँ मैं आपको, सही है। तो टोटल तीन स्टॉक मैं आपको आपको बताऊंगा। उससे पहले बताना चाहता हूँ कि देखो मेरा एक और न्यू यूट्यूब चैनल है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया, अगर आप चाहो तो वहाँ पर भी जाकर उस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, क्योंकि ये जो चैनल है यहाँ पर कभी-कभी नोटिफिकेशन का प्रॉब्लम होता है, इस वजह से वहाँ पर क्या होगा कि आपके पास टाइम टू टाइम वीडियो चला जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में दिया गया ऊपर में भी, और वहाँ पर मैंने वीडियो भी अपलोड मारा है, जाके देखोगे तो लगभग राकेश झुनझुनवाला का एक फेवरेट स्टॉक है जो नंबर वन चलता है उनके पोर्टफोलियो में, और वो स्टॉक लगभग ट्वेंटी ट्वेंटी परसेंट के हिसाब से दौड़ना स्टार्ट कर दिया और काफ़ी बड़ा वॉल्यूम भी होता है। अगर चाहो तो एक, एक बार जाके देख सकते हो, शॉर्ट वीडियो है। तो मैं बात कर रहा हूँ भाई आईटी स्टॉक्स के बारे में। हाँ देखो देखो मैं आपको बताना चाहता हूँ निफ्टी जितनी स्पीड से चलती है ना उससे दो गुना स्पीड से चलता है भाई आईटी इंडेक्स। हाँ आईटी इंडेक्स भी बहुत ज़्यादा तेज़ भागता है और गिरावट के नाम पे भाई कभी मतलब बाई चांस गिरावट होता है नहीं तो नहीं गिरावट होता, सही है। यहाँ पर आपको बताया जा रहा कि जो आईटी सेक्टर में है वहाँ पर जो आपको काफ़ी बड़ा मुनाफा देखने को मिल सकता है, और ये लगभग क्वार्टर रिजल्ट भी बहुत सामने आ चुका, बहुत नज़दीक। इन्फोसिस का तो डेट भी आ चुका है, अब एच सी एल टेक्नोलॉजी और टी सी एस का भी वो उसका भी डेट आ ही गया होगा, पता चल ही जाएगा आपको, सही है। तो यहाँ पर देखोगे तो लगभग इन्फोसिस, एच सी एल टेक ये सब जो है ना ये आपको काफ़ी बड़ा, सही है, ये आपको मुनाफा दे सकते हैं। तो ये जितने सेक्टर है ना ये सरप्राइज कर सकते हैं आपको दोबारा, पहले तो इसने किया ही था लेकिन ये दोबारा करने की कोशिश करेगा। अभी देखो सबसे पहले तो खबर को देख लो भाई, ये कब खबर आई थी तो देख सकते हो अभी जस्ट आपको यहाँ पर देख सकते हैं अपडेट खबर आपको बताया जा रहा है आजकल के हिसाब से। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये जितने भी बड़े-बड़े रिसर्च है आईटी सेक्टर के ऊपर, जो इजवाल रिसर्च वगैरह है, ये बोल रहे हैं कि भाई आईटी सेक्टर जो कंपनी है इसका जो रिजल्ट है काफ़ी ज़्यादा सुपीरियर आ सकता है दोबारा, सही है। और ये जितने भी हैं आपको हाई गाइडेंस के साथ आएंगे भाई, क्यों आएगा? क्योंकि यहाँ पर जो क्वार्टर फोर का रिजल्ट आने वाला है जिसके ऊपर सभी लोग फोकस करके बता रहे हैं, क्वार्टर फोर का जो रिजल्ट आया है। और यहाँ पर यह भी बताया जा रहा हाईएस्ट एवर ऑर्डर बुक, सही है। तो यहाँ पर ऑर्डर बुक भी काफ़ी ज़्यादा देखने को मिला है। देखो भाई विप्रो ने उसके पास भी कई जगह, विप्रो को भी देखोगे तो कई जगह से उसने जो है ऑर्डर वगैरह भी लिया है, कंपनी को खरीदने खरीदा भी है। और उसके साथ ये है हैप्पीएस्ट माइंड, हैप्पीएस्ट माइंड को भी काफ़ी अच्छा ऑर्डर का, आ, आ, काफ़ी अच्छा ऑर्डर देखने को मिला है और एच सी एल टेक्नोलॉजी को भी मिला है, सही है, एच सी एल टेक्नोलॉजी को भी। तो ये तीनों कंपनी को देखने को मिला। और भाई ये सारे कंपनी हर क्वार्टर में आपको आउट परफॉर्म करके दिखाते हैं, प्लस में आपको डिविडेंड भी देते हैं। देखो अभी आईटी सेक्टर के बारे में कोई वीडियो नहीं बना, लेकिन जिस दिन मैं बोला हूँ क्वार्टर रिजल्ट आने वाला होगा ना, दो तीन दिन पहले से लोग बनाना स्टार्ट कर दें। क्यों? क्योंकि तभी स्टॉक जो है लगभग फाइव परसेंट या टेन परसेंट के हिसाब से दौड़ना शुरू भी कर देता है।
ठीक एक दिन पहले रिजल्ट जब आने ही वाला तो ठीक एक दिन पहले आपको बताया गया कि जो इन्फोसिस है उसका टारगेट आपको बताया जा रहा one thousand six hundred ten rupees के आसपास, सही है। आईसीआईसीआई डायरेक्ट ने आपको बताया। तो देखो ये इन्फोसिस हो गया, एचसीएल टेक्नोलॉजी का जो टारगेट बताया जा रहा है ट्वेल्व हंड्रेड के आसपास देखने को मिला। और जितने भी आप विप्रो वगैरह देखने को सारे स्टॉक्स में टीसीएस तो ऑलरेडी भाई काफ़ी बड़ा, बहुत सारे अच्छे स्टॉक है। तो ये सारे स्टॉक जो है क्वार्टर रिजल्ट में ही भागते हैं, मतलब तीन महीने में एक बार चलते हैं, लेकिन जब चलती है ना तो पूरी शेयर मार्केट इसके पीछे चलती है और ये सारे स्टॉक आगे चलते हैं, IT वाला आगे चलते हैं। तो इन्फोसिस जैसे स्टॉक के बारे में अगर मैं आपको बता दूँ तो भाई ये बोनस देने में नंबर वन कंपनी है, इसने कई बार बोनस दे रखा, बोनस, सही है। डिविडेंड तो ये आपको ऐसे भी देते रहती है। देखो ये IT sector वाले कंपनी जो है लगभग एक साल में आपको चार बार डिविडेंड, हाँ एक साल में चार बार आपको डिविडेंड देने की कोशिश करती है। सोचो एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार नहीं, चार बार। और ये in the form of cash आपके अकाउंट में आता है। कौन से अकाउंट में? तो बैंक अकाउंट में आता है, डीमेट अकाउंट में नहीं आता, ये आपको बैंक अकाउंट में आता है। और बैंक अकाउंट से अगर आप चाहो तो दोबारा ट्रांसफर कर सकते हो डीमेट अकाउंट में, और फिर इसी कंपनी का शेयर इसी के पैसे से खरीद सकते हो, एकदम फ्री, कोई टेंशन वाली बात ही नहीं होगी फिर तब तो। और इन्फोसिस का मेरे हिसाब से लगता है कि थर्टीन या सिक्सटीन के बीच में आ ही जाएगा, सही है। एग्जैक्ट डेट नहीं मुझे याद है, लेकिन आ ही जाएगा, दस पंद्रह दिन के आसपास तो आपको देखने को मिल ही जाएगा। और हर लंबे समय में भी देखो तो ये स्टॉक काफ़ी अच्छा भागता है। ये देखो ये लॉन्ग टाइम वाले स्टॉक है, जितना लंबा रखोगे उतना बड़ा आपको मुनाफा देखने को मिलेगा। और इसमें होता क्या है कि भाई IT sector में आपको सेफ्टी ज़्यादा देखने को मिलती है, सेफ्टी श्योरिटी ज़्यादा देखने को मिलती है और रिस्क काफ़ी कम होता है। अगर आप कम रिस्क लेके काम, काम करना चाहते हो या आप बैंक में एफ वगैरह करवाते हो और चाहते हो कि स्टॉक मार्केट में निवेश करूँ, तो सबसे पहले मैं आपको बोलना चाहूँगा कि बैंक हो गया, ऑटो सेक्टर हो गया, इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया, या कोई भी हो गया, ये सभी चीज़, रियल एस्टेट हो गया, ये सभी चीज़ों को आपको छोड़ के IT sector में ही निवेश करना है। लार्ज कैप के IT sector में लगा दो पैसा, मैं आपको बोल रहा हूँ कि फिक्स डिपॉजिट से तीन से चार गुना आपको देखने को मिल जाएगा, वो भी एक साल के अंदर ही। और एच टेक्नोलॉजी में बहुत सही है भाई, अगर आप देखो हेवी क्वांटिटी वगैरह खरीदना चाहते हो, बड़ा पैसा लगाना चाहते हो, तो एच टेक्नोलॉजी जैसे कंपनी में लगा सकते हो। देखो मैं आपको बता देता हूँ, पहले रीज़न मैं आपको बता देता हूँ बिना चार्ट देखे। जैसे रिजल्ट आएगा लगभग स्टॉक आपको 200 के आसपास तेजी देखने को मिलेगी, लेकिन फिर क्या होगा, लगभग टू थ्री हंड्रेड के आसपास तेजी देखने को मिलेगी, लेकिन फिर क्या होगा, हंड्रेड रुपीज़ के आसपास आपको फिर गिरावट देखने को मिलेगा। क्या हंड्रेड रुपीज़ के आसपास फिर आपको गिरावट देखने को मिलेगा। तो ये जो हंड्रेड रुपीज़ के आसपास आपको जो गिरावट देखने को मिलता है ना, उसमें आप कंफ्यूज मत होइएगा, डरिएगा मत। वो क्या होता है कि आपके लिए होता है। और अगर आपको बिलीव नहीं है तो यहाँ पर देख सकते हैं लगभग वन मंथ का मैं आपको चार्ट दिखा रहा हूँ। तो स्टॉक मार्केट केवल ये जो IT sector का स्टॉक है, नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर, ये आपको क्या करता है, केवल आपको घुमाता है और कुछ नहीं करता। सिक्स मंथ का डेटा देखो तो देखिए जब रिजल्ट आया तो लगभग कहाँ तक स्टॉक जा चुका था, काफ़ी ऊपर तक ये स्टॉक जा चुका था, लगभग वन थाउजेंड वन हंड्रेड के आसपास ये स्टॉक हो चुका था। हाँ बिल्कुल वन थाउजेंड वन हंड्रेड के आसपास हो चुका था। और फिर ये स्टॉक कहाँ तक गिर चुका था, अगर हम देखेंगे तो लगभग ये स्टॉक नाइन हंड्रेड के आसपास हो चुका था, सही है। तो यहाँ पर आपको टू हंड्रेड के आसपास गिरावट देखने को मिला, लेकिन फिर अगर हम अभी देखते हैं तो अभी ये स्टॉक कहाँ तक आ चुका है, थाउजेंड रुपीज़ के आसपास आ चुका। मतलब कितना गिरावट देखने को मिला, बस थोड़ा बहुत, सही है। हम बोल सकते हैं सेवेंटी रुपीज़ के आसपास या हंड्रेड रुपीज़ के आसपास गिरावट देखने को मिला। अब जब इस टाइम रिजल्ट आएगा ना तो ये स्टॉक अगर मैं आपको बोलूँ तो लगभग थर्टीन हंड्रेड के आसपास जाने की कोशिश करेगा, सही है। तो अगर आप शॉर्ट टर्म के आसपास प्रॉफिट बुक करना चाहते हो तो यहाँ इसके आसपास कर सकते हो, नहीं तो लंबे समय के निवेशक हो, डिविडेंड लेना चाहते हो, बोनस लेना चाहते हो तो भाई लंबे समय तक आप रुक भी सकते हो। और चार्ट देखिए आप पता कर सकते हो ये इतने स्ट्रॉन्ग शेयर है कि भाई इससे कोई भी नहीं जीत सकता मार्केट में। यहाँ पर देख सकते हो ये कभी भी गिरावट आपको देखने को नहीं मिलता, सही है। यहाँ पर देख सकते हो एच टेक्नोलॉजी।
अब देखो लोग पहले ही समझदार होते हैं, जैसे कि टाटा कंसल्टेंसी सर्विस की बात करते हैं तो ये लगभग अगर आप देखो तो थोड़ा बहुत गिरावट देखने को मिला, मतलब एक नॉर्मल है, ज़्यादा नहीं है। लेकिन फिर भी यहाँ पर देखोगे तो टाटा कंसल्टेंसी सर्विस में लगभग देखो लोगों ने कितना माल खरीदा है, लगभग फिफ्टी परसेंट के आसपास लोग खरीदा है ना, मोर देन फिफ्टी परसेंट के आसपास, क्योंकि उनको पता है कि बड़ा मुनाफा करना है तो माल पहले से खरीद के बैठना पड़ेगा। बाय ऑन डिप, गिरावट में आपको माल खरीदना है और जब स्टॉक भागने लगेगा तब बेचो, सही है। लेकिन हम कुछ लोग क्या करते हैं कि जब स्टॉक भागने लगता है तो खरीदते हैं और जब गिरने लगता है तो बेच देता है। ये उल्टा काम नहीं करना चाहिए हमें, सही है, उल्टा काम नहीं करना चाहिए। तो देखो लोगों ने पहले से फिफ्टी परसेंट सोच रहे हैं, TCS, Tata consultancy service, Reliance को टक्कर देने वाली कंपनी का नाम है टीसीएस। सोचो इतनी बड़ी कंपनी में आपको लगभग जो है फिफ्टी परसेंट का डिलीवरी देखने को मिला, जो कि कुछ ज़्यादा ही है, ज़्यादा ही है। और ये स्टॉक मेरे, मेरे हिसाब से लगभग जो है जल्दी आपको थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास नजर आ जाएगा। जितने लोगों ने भी खरीद रखा है या लॉस हो या कुछ भी हो, मैं आपको बोलूँगा टेंशन लेने वाली बात नहीं है, जल्दी आपको प्रॉफिट होने वाला, बस थोड़ा सा पेशेंस रख लो, बस आपके पास पैसा आ जाएगा। और जहाँ तक डिविडेंड की बात रहती है तो देखो मैंने आपको बोला था ना ये डिविडेंड देने में अच्छे होते हैं, 2020, 20, 20, 20, सही है। एक बार बायबैक आया था तो लगभग यहाँ पर देखो साल में कुछ ना कुछ आपको देते रहते हैं। तीन बार इसने जो है डिविडेंड वगैरह दिया, हो सकता है कि एक बार पहले भी दिया होगा। तो यहाँ पर देख सकते हो साल में आपको बायबैक भी देता है, डिविडेंड वगैरह भी देता है। और 2021 के लास्ट क्वार्टर में भी इसने दिया था। तो जितना कंपनी को बेनिफिट वगैरह होता है उतना ये अपने हिसाब से देने की कोशिश करता है। तो बाकी आपकी मर्जी भाई, मैं बोलूँगा एक बार आप देख लो आपके हिसाब से आपको क्या सही लग रहा है क्या गलत लग रहा है करके, सही है। ये जितने भी स्टॉक मैंने आपको बताई आपको लंबे समय में भी बड़ा मुनाफा देने वाले हैं, जब क्वार्टर रिजल्ट आते हैं तब भी आपको बड़ा मुनाफा देने वाले हैं। बस इतना सोच लीजिएगा कि ऐसे स्टॉक को बेचना कभी नहीं है। अ, विप्रो के बारे में तो मैंने अलग से वीडियो बना रखे हैं, जो उसने जो एक कंपनी को अक्वायर किया है, सही है, कंपनी को अक्वायर किया है, खरीदा भी है और उसको ऑर्डर भी मिला है चारों तरफ से, तो उसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो बन चुका है, इस वजह से यहाँ पर मैंने उसको कंसिडर नहीं किया। और अगर आप स्टॉक Market में नए हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल ब्रोकिंग में ओपन कर सकते हो, देख सकते हैं number one stock brokerage house आपको देखने को मिला, सही है। और देखो तो मैं देखो मेरे हिसाब से मैं आपको बोलूँगा डीमेट अकाउंट वहाँ ही ओपन करना चाहिए जहाँ पर आपको सेफ्टी वगैरह देखने को मिले, जैसे कि एंजल हो गया, हम्म, कोटक हो गया, ऐसे जगह पे। नहीं तो किसी अनजान जगह पर डीमेट अकाउंट ओपन करोगे तो हो सकता है कि आपका पैसा लेके भाग जाए, जैसे कि कार्वी ब्रोकरेज किया था, सबका डीमेट अकाउंट रातों रात गायब हो गया था। एंजल में देखो तो लगभग एनएससी, बीएसई, म्यूचुअल फंड सभी कुछ खरीद सकते हो, कोई टेंशन वाली यहाँ पर आपको बात देखने को नहीं मिलेगी। और यहाँ पर लगभग डीमेट अकाउंट फ्री में, डिलीवरी चार्जेस फ्री में, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में, जो हर जगह देखने को मिलता है। यहाँ पर एक ग्रुप है जहाँ पर आपको बताया जाता है क्या खरीदना है, नहीं खरीदना है, बेचना है, नहीं बेचना है, इंट्राडे फ्यूचर ऑप्शन, ये सब आपको बताया जाता है। ये एंजल वाले आपको बताते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं बहुत आराम से।